नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Chandan Choubey, the founder of KANPA Education. स्वागत करता हूं आप सबका अपने यूट्यूब चैनल पर। अपने इस लेक्चर में हम एनालाइज करेंगे रिसेंटली हुए एक टैक्स रिफॉर्म को, जिससे कि टैक्स की चोरी को रोकने में काफी हेल्प मिलेगी। यहां आप देख सकते हैं इकोनॉमिक टाइम्स का ये इंपॉर्टेंट रिपोर्ट, जिसमें लिखा हुआ है e way bill integrated with FASTag and RFID, और यही है दोस्तों इंपॉर्टेंट टैक्स रिफॉर्म। अब आप यहां पर सोच रहे होंगे कि ई way bill को इंटीग्रेट कर दिया गया है FASTag एंड RFID से, तो इसका क्या मतलब हुआ? तो देखिए दोस्तों, इसे समझने के लिए सबसे पहले आपको समझना होगा मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम को। मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम होता क्या है, तो काफी सिंपल है, ये एक तरीके का क्लाउड सिस्टम होता है जो डाटा स्टोर करने का काम करता है, साथ ही डाटा को प्रोसेस भी करता है। जैसे कि हमारा गूगल ड्राइव हो गया, हम एक्चुअली में अगर अपने फोन में एक सेटिंग कर देते हैं और उसके थ्रू अपनी पिक्चर्स को सेव करना चाहते हैं गूगल ड्राइव में, तो वो इजीली हो सकता है। इसी तरीके से काफी सारे पोर्टल्स जो होते हैं एक मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम से कनेक्टेड होते हैं और उस मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम में सारा डाटा उन डिफरेंट वेबसाइट्स का जाता है और उस इंफॉर्मेशन को हर कोई देख सकता है जिसको अलाउ किया जाए देखने के लिए उस डाटा को। तो सेम जो दोस्तों गूगल ड्राइव का काम होता है हमारे सिस्टम पर, वैसा ही सेम काम होता है मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम का एक ऑफिशियल लेवल पर। और हर ऑर्गेनाइजेशन का एक अपना मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम होता है जिसमें वो जरूरी डाटा रखते हैं और उस इंफॉर्मेशन के थ्रू वो कई चीजों को क्रॉस एग्जामिनेशन करने की कोशिश करते हैं। अब अगर आपको यहाँ पर ये समझना है कि एक्चुअली में हुआ क्या है, तो आपको पहले का सिस्टम समझना होगा कि पहले का सिस्टम कैसा था। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, पहले का जो मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम है वो एक्चुअली में अलग ऑर्गेनाइजेशन का था। जैसे कि FASTag से रिलेटेड जो एमआईएस था वो अलग था और जो टैक्स से रिलेटेड एमआईएस सिस्टम था वो अलग था। और यहाँ पर जो डाटा कलेक्ट होता था, जैसे कि FASTag से रिलेटेड जो मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम है वहां डाटा कलेक्ट होता था पब्लिक द्वारा दिए गए फीडबैक का, FASTag वेबसाइट्स का, एनएचएआई का जो पोर्टल है वहां के रिगार्डिंग जो इंफॉर्मेशन है वो इसमें स्टोर होती थी, या RFID यानी जो टोल कलेक्शन का काम कर रहे हैं उनके थ्रू जो डाटा इसमें दिया जा रहा है वो स्टोर होता था। लेकिन ये एमआईएस सिस्टम किसी तरीके से gst का या जो दूसरे तरीके का टैक्स हो गया उसके रिगार्डिंग कोई भी इंफॉर्मेशन स्टोर या प्रोसेस नहीं करता था। तो यहां पर टैक्स को एक तरीके से टैक्स के डाटा को स्टोर करने के लिए और प्रोसेस करने के लिए दूसरा एमआईएस सिस्टम है और ये gst के रिगार्डिंग सारी इंफॉर्मेशन को आप अपने आप में स्टोर करता है। और ये डाटा किस तरीके का हो सकता है, ये gst नंबर हो सकता है, ये ई way bill का डाटा हो सकता है, इनपुट टैक्स क्रेडिट के रिगार्डिंग डाटा हो सकता है, या फिर दूसरा डाटा जो एक्चुअली में gst से रिलेटेड हो। तो यहां पर ये दोनों सिस्टम जो थे वो पहले एक तरीके से कनेक्टेड नहीं थे।
बट अब इसे सक्सेसफुली कनेक्ट कर लिया गया है। और यहां पर ऐसा किया क्यों गया है, तो देखिए दोस्तों, FASTag भी आज मैंडेटरी है और E way bill जनरेट करना भी आज की डेट में मैंडेटरी है, यानी ये दोनों काम करना मैंडेटरी है किसी भी ट्रांसपोर्टर के लिए। और अगर यहां पर ट्रांसपोर्टर किसी एक चीज को करता है, किसी दूसरे चीज को नहीं करता, तो यहां पर डाटा का मिसमैच हो जाएगा और इस डाटा के मिसमैच से कोई भी टैक्स ऑफिशियल है वो आसानी से समझ पाएगा कि यहां पर किसी तरीके की झोलबाजी तो नहीं हो रही, यानी कोई करप्शन तो नहीं हो रहा। और फिर वहां पर इंक्वायरी ऑर्डर करके हम काफी हद तक काफी आसानी से टैक्स की चोरी को पकड़ पाएंगे। तो इसमें काफी हेल्प हो जाएगी टैक्स ऑफिशियल्स को। अब बात करते हैं दोस्तों इससे होने वाले बेनिफिट की। तो सबसे इंपॉर्टेंट बेनिफिट ये है कि real time identification of the cases को कर लिया जाएगा काफी जल्दी। जो E way bill की कंप्लायंस को थी उसमें दो प्रॉब्लम आती थी, एक तो E way bill को जनरेट ही नहीं किया जाता था, यानी non generation of e way bills, और दूसरा है E way bill की रिसाइकलिंग कर लेना। E way bill की रिसाइकलिंग कैसे की जाती है तो इसको मैं बता देता हूं। तो देखिए दोस्तों, अगर दो लोकेशन के बीच में आपको E way bill चाहिए, दो लोकेशन के बीच का, तो उसको जनरेट करने के लिए आपको ना पिन कोड डालना होता है दोनों जगह का। दोनों जगह का पिन कोड डालने के बाद से उस दो लोकेशन के बीच की दूरी कितनी है और उसको ट्रेवल करने में टाइम कितना लगेगा ये आ जाता था। यानी सपोज कीजिए कि दो लोकेशन के बीच की दूरी चार घंटे है, तो यहां पर जो वो E way bill की वैलिडिटी होती थी वो चार घंटे ही होती थी। उस चार घंटे में आपको ट्रेवल कंप्लीट कर लेना है। अब यहां पर किसी कारण जो है वो जर्नी कंप्लीट नहीं हो पाई, तो उसी सेम इनवॉइस पर दोबारा से E way bill को जनरेट करना पड़ता था। अब यहां पर दोबारा E way bill जनरेट करने में काफी धांधली होने के चांसेस होते हैं, तो यहां पर इस चीज को रोकने की कोशिश की जाएगी अब FASTag के जो डाटा है उससे मैचअप करा करके। इसके अलावा दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट बेनिफिट ये है कि जो टैक्स ऑफिशियल्स हैं वो अब किसी भी व्हीकल की पोजीशन को लोकेट कर सकते हैं, यानी जान सकते हैं कि वो व्हीकल कहां पर है, और ये मिलेगा FASTag के इंफॉर्मेशन से। और यहां पर FASTag का इंफॉर्मेशन अब टैक्स ऑफिशियल्स के साथ भी साझा हो गया है क्योंकि दोनों एमआईएस को जोड़ दिया गया है। अब यहां पर अगर E way bill जनरेट नहीं किया जाता और एक तरीके से रिसाइकलिंग की जाती है, तो यहां पर अगर ऐसा होगा तो टैक्स ऑफिशियल्स इजीली FASTag का जो डाटा है उसके थ्रू वो देख पाएंगे कि कौन सा टोल जो है वो कब पास किया गया है, कितने टाइम पे पास किया गया है, और वो जो जरूरत जो एक्चुअली में वो E way bill का जनरेशन है वो सही है या नहीं, इस तरीके की जो चीजें हैं उसको फाइंड आउट कर लिया जाएगा। और इससे ऑफकोर्सली टैक्स कलेक्शन में जो बढ़ोतरी होनी है वो जरूर होगी और जो चोरी है वो जरूर रुकेगी। तो दोस्तों अब ये है हमारे इस लेक्चर का एंड। आई होप आपको ये टैक्स रिफॉर्म अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आप चाहते हैं हमें फाइनेंशियली सपोर्ट करना तो हमारा यूपीआई आईडी है KanpaEducation@ybl। इस यूपीआई आईडी पर आप हमें पेमेंट करके सपोर्ट कर सकते हैं। Thanks to all of you for watching this lecture till end.